नमस्कार, आप देख रहे हैं Vats Uvaach और मैं हूं Mukesh Vats. फ्रेंड्स, आज मैं बालासोर ट्रेन इंसिडेंट पर एक बहुत छोटा सा वीडियो लेकर आया हूं। बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगा, लेकिन बालासोर ट्रेन इंसिडेंट पर Astrology के अनुसार मुझे क्या दिखता है ये मैं बहुत ही बेबाक तरीके से आज आप लोगों को कहने का प्रयास करूंगा। बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ में नहीं जाऊंगा, कोई चार्ट वगैरह उद्धृत नहीं करूंगा। इंपॉर्टेंट वीडियो है, लास्ट तक अवश्य देखिएगा। मेरे वीडियोज़ यदि अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियोज़ आपको आगे भी दिखते रहें यूट्यूब पर। फ्रेंड्स, 2 जून शाम छः बजकर पचपन मिनट बालासोर उड़ीसा में एक बहुत ही विभत्स, एक बहुत ही भयंकर दुर्घटना, रेल दुर्घटना घटती है, जिसमें 3 ट्रेन्स इन्वॉल्व होते हैं, 300 के लगभग लोग मारे जाते हैं और ये संख्या अभी भी बढ़ सकती है। करीब हजारों लोग घायल हैं और अभी भी जीवन एवं मृत्यु के संघर्ष के दौर से गुजर रहे हैं। ये वीडियो मैं चाहता तो कल भी बना सकता था, लेकिन मुझे उचित नहीं लगा कि एक तरफ हर पल ये मैसेज आ रहा है कि इतने और लोग मर गए, इतने और लोग मर गए, और ऐसे माहौल में यदि मैं अपने ज्योतिष चमकाने के लिए अपना ज्ञान आप लोगों के सामने बघारता या अपनी गाल बजाता तो ये बहुत अच्छा नहीं लगता और बहुत से लोगों को तो ऐसा भी लगता कि मैं सनसनी फैलाने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन मैं आप लोगों को बहुत स्पष्ट बता दूं कि मुझे ऐसा लगता है कि ये एक दुर्घटना नहीं है, ये एक इत्तेफाक नहीं है। उस समय की कुंडली को यदि आप बनाकर देखिएगा, यदि Astrology समझना चाहते हैं तो आप देखिए उस समय की कुंडली को, केतु और चंद्रमा एक साथ हैं, उस पर नीच के मंगल की दृष्टि है, शुक्र एवं चंद्रमा के बीच में एक परिवर्तन है और चंद्रमा विशाखा में है। विशाखा जुपिटर का नक्षत्र होता है और जुपिटर स्वयं कहाँ है? राहु के साथ बैठे हुए हैं। नवमांश में देखिएगा तो आपको और ज्यादा समझ में आएगा। राहु, जुपिटर, सन और मून एक साथ है, यानी जुपिटर हर जगह से प्रभावित है, चंद्रमा हर जगह से प्रभावित है, मंगल नीच के हैं और जिस नवमांश में है ये राहु, जुपिटर, सन और मून, वो मिथुन नवमांश है। इस कुंडली में देखिएगा तो मिथुन राशि जो है वो एट्थ राशि है, डेथ की राशि है, ऑब्स्टेकल्स की राशि है और रोग ऋण दुश्मन के हाउस में राहु, मर्क्यूरी और जुपिटर बैठे हुए हैं।
और सबसे जबरदस्त इंडिकेशन जिस चीज का मिलता है फ्रेंड्स, इसी चार्ट का यदि आप जमक्कोल चार्ट प्रिपेयर कीजिएगा तो आप देखिएगा ट्रांजिट केतु और चंद्रमा के साथ राहु का एक संबंध बनता है और ये बहुत ही डेंजरस हो जाता है। जब इस तरीके का कॉम्बिनेशन बने तो this can be very calamitous. एकदम स्पष्ट है कि इसमें एक ह्यूमन एंगल, एक सैबोटाज, और देखने से ऐसा लगता है कि टेक्निकल गड़बड़ियां कुछ की गई हैं जिसके वजह से ये एक्सीडेंट हुआ है। और ये अकेला इंसिडेंट नहीं है। मैं गूगल में सर्च कर रहा था तो मैं देख रहा था अभी हाल फिलहाल में ही ऐसी और कई घटनाओं को अंजाम देने का प्रयास किया गया है। This is not a one off incident. Kerala में दो घटनाएं हो चुकी हैं। एक घटना गुजरात के अहमदाबाद के पास हुआ है, एक रेलवे ब्रिज पर बॉम्ब लगाने की वारदात हुई है, लेकिन इन सभी चीज़ों को किसी तरीके से संभाल लिया गया, लेकिन ये अप्रत्याशित रूप से बड़ा हो गया। और गवर्नमेंट भले ही इसको दुर्घटना घोषित करे, लेकिन इस कुंडली को देखकर यह भी लगता है, आप देखिए ये सूर्य का होरा था इस टाइम में, सूर्य के होरा के समय में ये हुआ है। सन सेवेंथ हाउस में है, नवमांश में भी बहुत स्थिति नहीं है अच्छी सन की। कल मोदी जी का स्टेटमेंट यदि आप लोगों ने सुना है, उन्होंने कहा किसी को नहीं बख्शा जाएगा, ऐसा एक स्टेटमेंट उन्होंने पुलवामा इंसिडेंट के बाद दिया था। तो इससे भी लग रहा है कि भले ही लोग कह रहे हो कि ये दुर्घटना है, लेकिन इसमें एक ह्यूमन एंगल है। और कल जब मैं सुन रहा था हमारे एक्सपर्ट्स को टीवी पर, तो मुझे समझ में आया। और विडंबना देखिए, जिस दिन ये एक्सीडेंट हुआ है उसी दिन दोपहर में हमारे रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी का एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है। आप यूट्यूब पर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको दिख जाएगा। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसी दिन दोपहर में अश्विनी वैष्णव जी ये बता रहे हैं कि हमारी Indian railways जो एक बीमारू संस्थान हुई करती थी, हुआ करती थी आज से कुछ वर्ष पहले तक, वो आज प्रॉफिट में है और आज ऐसे टेक्नोलॉजीज की जनक है Indian railways जिसके तरफ विश्व के बहुत सारे देश देख रहे हैं। हम कोचेस बनाकर एक्सपोर्ट कर रहे हैं, मेट्रोज के हाईटेक कोचेस। हमारा जो कवच सिस्टम है उसके तरफ लोग इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, अमेरिका के कंट्रीज, अफ्रीका के कंट्रीज, यूरोप के कंट्रीज भी, साउथ ईस्ट एशिया के कंट्रीज भी। और जो हमारा सबसे नया एडिशन है Vande Bharat Express, वो भी अब एक्सपोर्ट होने की कगार पर है। Indian railways एक साल में इतना लाइंस बिछा देती है जितना स्विट्जरलैंड जैसे एक देश का पूरा नेटवर्क है।
हर वर्ष लगभग हम 5000 किलोमीटर नया रेलवे ट्रैक्स बिछा रहे हैं, 7000 किलोमीटर रेलवे ट्रैक्स को अपग्रेड कर रहे हैं। तो बहुत ही ब्रेथ टेकिंग पेस पर काम हो रहा है Indian railways का। और ये एकमात्र घटना ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, 2017 को याद कीजिए, एक ऐसे ही सॉफ्ट स्पोकन, बहुत ही विद्वान और बहुत ही अपने क्षेत्र के निष्णांत रेलवे मिनिस्टर थे सुरेश प्रभु जी। सुरेश प्रभु जी को ऐसी ही कई दुर्घटनाओं के बाद, और उसमें से कुछ ये बाद में प्रूव हो गया कि वो दुर्घटनाएं करवाई गई थी, और सुरेश प्रभु जैसे काबिल व्यक्ति का रेजिग्नेशन ले लिया गया था। कहा जाता है कि अश्विनी वैष्णव जी भी एक एक्सपर्ट हैं, शायद पहले आईएएस ऑफिसर भी रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर हैं और रेलवे से ही जुड़ी हुई एक बड़े कंपनी में किसी बहुत ऊंचे पद पर थे। राजनीति इसमें होगी। मैंने कहा कि सूर्य की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है और सूर्य के होरा में यह एक्सीडेंट हुआ है, राजनीति इसमें जम कर होगा और शायद शुरू हो भी चुका है। आज ही सुबह में मैं सुन रहा था, दिग्विजय सिंह जी कह रहे हैं कि अश्विनी वैष्णव जी में यदि थोड़ा भी शर्म है तो उनको रिजाइन कर देना चाहिए, क्योंकि लाल बहादुर शास्त्री जी ने भी एक बार रिजाइन किया था। लाल बहादुर शास्त्री जी कैसे मरे थे, इस रिपोर्ट को आप लोगों ने क्यों नहीं पब्लिश किया दिग्विजय सिंह जी? और आप शर्म की बात कर रहे हैं। यही दिग्विजय सिंह हैं, 2013 में इनकी पत्नी आशा सिंह कैंसर से मर गई और उनकी चिता की अग्नि अभी ठंडी भी नहीं हुई थी कि अपनी बेटी के उम्र की एक लड़की के साथ ये लिव इन रिलेशनशिप में रहने लगे। ये समाचारों में आ गया, स्थिति ऐसा हो गया कि इनका एक लौता पुत्र, इनकी भी 4 पुत्रियां और एक पुत्र हैं, ये दूसरे लालू यादव हैं। और इंसिडेंटली लालू यादव भी एक ऐसे रेलवे मिनिस्टर थे जिनका कहना था कि गोधरा इंसिडेंट में किसी ने बाहर से ट्रेन में आग नहीं लगाई थी, यात्रियों ने खुद अंदर ही बैठे-बैठे अपने आप आग लगा लिया और सभी लोग मर गए। वापस मुद्दे पर आते हैं। उस लड़की के साथ संबंध की वजह से इनके अपने पुत्र कई महीने तक इनसे बात नहीं किए थे। और फिर उस शादीशुदा महिला, वो महिला ऑलरेडी शादीशुदा थी, उसको डाइवोर्स करवा के इन्होंने शादी किया उससे। इनके बेटी की उम्र की महिला है, किसी की पत्नी थी, और ये शर्म की बात बता रहे हैं अश्विनी वैष्णव जैसे विद्वान व्यक्ति को। बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कि आपको पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स नहीं देना चाहिए, आप एस्ट्रोलॉजर हैं। इंडिया की यही दिक्कत है, यहाँ न्यूट्रल रहना एक फैशन है। और न्यूट्रल मतलब लोग कहते हैं कि मुझे इन चीज़ों से क्या लेना देना जी, मैं तो तटस्थ हूं।
तटस्थ रहने से देश नहीं बनता है फ्रेंड्स। आप लोगों को रामधारी सिंह दिनकर जी का एक मैं कविता की कुछ पंक्तियां सुनाता हूं। 1954 में उन्होंने ये कविता लिखी थी। समर शेष है नहीं पाप का भागी केवल व्याध, जो तटस्थ हैं समय लिखेगा उनके भी अपराध। जब देश में कांड हो रहे हों, जब इस देश को नीचे दिखाने का प्रयास किया जा रहा हो, उस समय मैं तटस्थ कैसे रहूं? एस्ट्रोलॉजर हूं तो क्या इस देश की राजनीति के बारे में मुझे समझने का या उस पर टिप्पणी करने का अधिकार नहीं है? क्या इस डेमोक्रेसी का हिस्सा मैं नहीं हूं? इस डेमोक्रेसी पर और इस डेमोक्रेसी में सिर्फ वही लोग कमेंट करेंगे जो बेशर्म हैं? क्या हम जैसे लोगों को कमेंट करने का कोई अधिकार नहीं है? जब अश्विनी वैष्णव जी जैसे संभ्रांत लोगों पर कोई इस तरीके का व्यक्ति जो अपनी ही पार्टी की एक महिला को बोलता है ये बड़ी ही टंच माल है, जब ऐसे लोग जब उन पर फिक्रा कसें, जब छींटा कशी करें, तो हम जैसे लोगों का ये दायित्व बनता है कि हम लोग सामने आकर और उनको डिफेंड करें। तटस्थ बनने से काम नहीं चलता है। वापस Astrology पर आते हैं। ऐसी दुर्घटनाएं फ्रेंड्स और भी घटेंगी और ये पिछले दो ढाई महीनों से मैं कम से कम चार वीडियो में बता चुका हूं। केतु, मंगल और शनि तीनों जो राहु के नक्षत्र में थे, उस वीडियो में भी मैंने कहा था। शनि एवं मंगल के षडाष्टक वाले वीडियो में भी मैंने कहा था। गुरु चांडाल वाले वीडियो में भी मैंने कहा था। मैंने मोदी जी पर भी पिछले वर्ष में तीन वीडियोस बनाए हैं और उन सभी वीडियोस में मैंने कहा है कि मोदी जी पर ऐसी ऐसी घटनाएं होंगी, देश में इस तरीके का माहौल बनाया जाएगा। उनके मदर के डेथ का प्रिडिक्शन भी मैंने किया था। लेकिन अब ये सब बोलने का मतलब नहीं है। लोगों को ये समझना होगा कि हम लोगों के इर्द गिर्द का अभी जो वातावरण है ये बहुत ही विषाक्त वातावरण है और 2024 के चुनावों तक ऐसा रहेगा। तो हम सभी लोगों को भी सतर्क रहना चाहिए और तटस्थ रहने से काम नहीं चलेगा। जहां बोलना है वहां मुखर होकर बोलना पड़ेगा, स्टैंड लेना पड़ेगा। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं फ्रेंड्स। मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरा यह छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक अवश्य कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। फिर से मिलते हैं हम लोग अगले किसी और वीडियो में किसी और विषय के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव, भारत माता की जय।